And welcome you all to Beat the Street. अगर आप हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा हमने सबसे ज़्यादा एक्सक्लूसिव वीडियोस अपलोड किए हैं Reliance Future Group और अमेजोन की डील से रिलेटेड। और आज हम आपके लिए फिर से एक और एक्सक्लूसिव खबर लाए हैं कि सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग, जो कि यहाँ पे हमने लास्ट अपडेट किया था कि सुप्रीम कोर्ट में सारे केसेस को दिल्ली कोर्ट में जो चल रहे थे related to Reliance future deal, Amazon, जो भी सारे केसेस चल रहे थे उन सबको क्लोज कर दिया है। और अब फोर्थ मई मतलब कि आज यहाँ पर होने वाली है एक हियरिंग, जिसमें यहाँ पे पता चलेगा कि अमेजोन फ्यूचर और रिलायंस इनके बीच का जो ये माया जाल है वो कहाँ तक पहुँचेगा। और आज की जो पूरी एक्सपेक्टेशन है वो आज हम बताएंगे इस वीडियो में। तो चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि आपको इसी तरह की अपडेट्स मिल सकें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपने अगर अभी तक Telegram चैनल अगर ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram ज्वाइन, चैनल ज्वाइन करें, beat the street share market news. यहाँ पे सबसे पहले हम अपडेट करते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले आज मैंने अपडेट कर दिया था नाइन नाइनटीन पे कि सुप्रीम कोर्ट ने सारी हियरिंग उसको स्टे कर दिया है और फोर्थ मई को आज हियरिंग होने वाली है। तो काफ़ी लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि यहाँ पर सबसे फास्ट अपडेट होता है। यहाँ पर आप आपके और दूसरी न्यूज़ जो भी जो सबसे फास्टेस्ट अपडेट यहाँ पे आप सी एन बी सी का भी ले सकते हैं। और साथ ही साथ और दूसरी चीज़ें भी होती है, जैसे टाटा केमिकल के बारे में कल न्यूज़ आई तो होम फर्स्ट फाइनेंस का क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए, तो हर चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। और सबसे फास्टेस्ट इंडिया में जो अपडेट होता है वो इसी चैनल पे होता है। आप देख सकते हैं रिपोर्ट्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, शेर खान की रिपोर्ट हो गई, या आप कह सकते हैं नोमुरा, जेपी मॉर्गन, जो भी अब तरह की अपडेट्स चाहिए ये आपको किसी और चैनल पर देखने को नहीं मिलेगा, मैं गारंटी लिख के देता हूँ आपको। और आप देख सकते हैं सारी यहाँ पे वीडियोज़ के थ्रेड्स और वीडियोज़ सब आपको यहाँ पर एक ही साथ देखने को मिल जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, आपको कहीं भी दूसरी जगह जाके पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और you are good to go, आपको हर चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा अगर मैं आपको बात बताऊं कि आज पूरे केस में क्या होने वाला है, उसकी क्या एक्सपेक्टेशन है, तो उसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने ये थ्रेड नहीं पढ़ा है जिसमें हमने आपको बताया कि अभी तक Reliance Future Deal का स्टेटस क्या है, तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं Twitter को भी। और उसमें हमने बताया कि 360 डिग्री व्यू क्या है। तो सिंगापुर कोर्ट में सबसे पहले यहाँ पर इंटरिम स्टे लाया था डील पे कि रिलायंस और Future Group की डील नहीं हो सकती। सिंगापुर कोर्ट जिसको नहीं पता है उसको मैं एक ब्रीफ आइडिया देता हूँ और पूरी यहाँ तक का ओवरव्यू मैं आपको पहले दे देता हूँ, जिसमें ये पता चला है कि सिंगापुर कोर्ट जो कि जब भी कोई हम आउट ऑफ इंडिया की कंपनी के साथ कोई भी मिलाप करते हैं, कुछ भी जॉइंट वेंचर या ऐसा कुछ चीज़ करते हैं, तो एक आर्बिट्रेशन कोर्ट तीसरी कंट्री के आर्बिट्रेशन कोर्ट को हमें बीच में रखना पड़ता है कि अगर हमारे कुछ भी डिस्प्यूट होती है तो हम आपसे यहाँ पे सहमति लेने आएंगे, और वो यहाँ पर होता है। और सिंगापुर कोर्ट यहाँ पर स्टे लगा देता है कि Reliance Future Deal नहीं हो सकती क्योंकि फ्यूचर डील का ऑलरेडी टाई अप है अमेजोन के साथ। तो यहाँ पर अभी ये चीज़ें अभी तक भी स्टे पर है और उसका अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है। तो जैसे ही अपडेट आता है तो सबसे पहले इसी चैनल पर आपको अपडेट देखने को मिलेगा। आज की हियरिंग का भी पूरा अपडेट देखने को मिलेगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट में काफ़ी हियरिंग चली। दिल्ली हाई कोर्ट में अमेजोन ने भी काफ़ी हियरिंग रखी, जिसमें पहले सिंगल बेंच में जाते थे, फिर डिवीजन बेंच में जाते थे और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में। तो कई चीज़ें यहाँ पे मिक्स एंड मैच होने के बाद अभी स्टेटस ये है कि सारी जो हियरिंग थी उसे बंद कर दिया है, उसे क्लोज कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और अभी यहाँ पर सारी जो हियरिंग है पच्चीस हज़ार करोड़ की टोटल डील है वो यहाँ पर लेकर आए हैं सुप्रीम कोर्ट में। और सुप्रीम कोर्ट में आज होने वाली है हियरिंग और उसका अपडेट आपको लाइव अपडेट अगर आपको देखना है तो आपको हमारे चैनल को और हमारे Twitter हैंडल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा ताकि आपको सब चीज़ें फटाफट से मिल सके जैसे ही सुप्रीम कोर्ट में कोई भी हियरिंग होती है। जैसे आज हमने अपडेट कर दिया कि फोर्थ मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन को यहाँ पर आपकी आज हियरिंग होने वाली है। कामत कमेटी से रिलेटेड मैं आपको चीज़ें बताना चाहता हूँ कि C N B C T V ने रिपोर्ट किया है कि कामत कमेटी जो कि फ्यूचर ग्रुप के जो भी लोन रिस्ट्रक्चरिंग पर काम कर रही थी, उन्होंने बताया कि अगर डील होती है Reliance Future Deal की तो वो उनका जो डेट रिस्ट्रक्चरिंग है, रिकास्टिंग का जो प्लान है वो उसे कैंसिल कर देंगे और वो बिलीव करेंगे Reliance Future Deal के ऊपर। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो पॉजिटिव है रिलायंस के लिए, बट वहीं कुछ चीज़ें कंसर्न भी पैदा करती है क्योंकि जिस तरीके से जो अमेज़ोन के लॉयर हैं उन्होंने चीज़ों को रखा है दिल्ली हाई कोर्ट में, वहाँ पर भी कहीं ना कहीं एक चीज़ नज़र आती है कि कई लॉज और रेगुलेशंस हैं जो यहाँ पर फॉलो नहीं किए गए हैं अमेज़ोन के द्वारा भी, और कई चीज़ें ऐसी भी है जो Future ग्रुप ने भी यहाँ पर कंप्लाई नहीं की है। तो वो देखना आज के हियरिंग के ऊपर बहुत चीज़ें डिपेंड करती है, चाहे वो अमेज़ोन हो, चाहे Future ग्रुप हो, चाहे रिलायंस हो। Future ग्रुप की काफ़ी शेयर्स लिस्टेड है, फ्यूचर रिटेल हो गया, फ्यूचर एंटरप्राइज, काफ़ी लोगों के हमारे पास ट्वीट और काफ़ी लोगों के पास हमारे पास कमेंट सेक्शन में क्वेरीज आती है। तो मैं उनके बारे में बताना चाहता हूँ कि जब तक ये चीज़ें सॉल्व नहीं होगी तब तक आप कुछ भी एक्सपेक्टेशन नहीं लगा सकते। और काफ़ी चीज़ें यहाँ पर वैसे तो रिलायंस के फेवर में नज़र आती है, बट फिर भी यहाँ पर अभी देखना होगा कि ये हियरिंग कहाँ तक चलती है। लगभग लगभग एक्सपेक्टेशन लगी जा रही है कि दो या तीन महीने ये हियरिंग चलेगी, इतना फास्ट हियरिंग क्लोज नहीं होगी क्योंकि कई चीज़ें हैं जो अमेज़ोन वापस से रखेगा और अगर रिलायंस होगा तो रिलायंस भी वापस से रखेगा। तो आप इस थ्रेड को भी फॉलो कर सकते हैं, हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि आज की जो हियरिंग के बेंच में जस्टिस हैं वो आर एफ नरीमन है, बी आर गवई है और ऋषिकेश रॉय है। और ये आपको मैं बता दूं, आर एफ नरीमन वही जस्टिस हैं जिन्होंने रिलायंस के मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी का जो केस जब लड़ा था तब यहाँ पर उन्होंने ही यहाँ पर ये गद्दी संभाली हुई थी जज की। तो अभी वापस वही चीज़ आ चुकी है, अमेज़ोन खड़ा है एक तरफ और एक तरफ रिलायंस खड़ा है। अब देखना होगा कि किस तरफ ये पूरा जो फैसला है वो जाता हुआ नज़र आता है। और इसके अलावा कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। एन सी एल टी में यहाँ पर एक प्रोसीडिंग है जो पेंडिंग पड़ी है और उस pending proceeding related to Reliance और Future Deal से जो रिलेटेड जो इन्होंने जो पूरा स्ट्रक्चर बनाया था कि किस तरीके से चीज़ें होंगी, वो एन सी एल टी मतलब नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, उसका अप्रूवल लेना जरूरी है। वो यहाँ पर नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल का अप्रूवल यहाँ पर बताया गया है कि बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि कहीं ना कहीं वो केस कैरी ऑन रहेगा और उसका ओनली एंडिंग यहाँ पर तभी होगी जब सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे कुछ फैसला देगा और उसी के बाद यहाँ पे बताया जाएगा कि ये केस चालू रहेगा, बंद किया जाएगा या क्या होगा। उसका फाइनल जो अप्रूवल है वो सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग पे डिपेंड करता है कि वो इसको किस तरीके से देखते हैं। इसके अलावा अगर हम आपको बताएं तो कई कई चीज़ें यहाँ पर और इसके अलावा निकल के आती है, जिसमें सिंगल बेंच के जो भी ऑर्डर्स थे जो कि रिलेटेड थे कि फ्यूचर ग्रुप के फेवर में थे, कोई ऑर्डर्स कोई ऑर्डर्स थे रिलायंस के फेवर में, बट अभी यहाँ पर हर चीज़ को बैन कर दिया गया है, हर चीज़ को बंद कर दिया गया है। और अब जो पूरा आपको कंक्लूजन है वो देखने के लिए आपको केवल सुप्रीम कोर्ट पे फोकस करना है और उसके बाद यहाँ पर सब चीज़ें क्लियर हो जाएगी, क्योंकि NCLT, Singapore international arbitration court और सुप्रीम कोर्ट, अब तीन पार्टीज़ हैं जो यहाँ पर डिसाइड करेगी कि इसका क्या नतीजा निकलने वाला है। और ये सबसे बढ़िया रहा क्योंकि कई सारी हियरिंग्स एक साथ चल रही थी, हमने भी करीबन लगभग पचास के लमसम वीडियो बना दिए हैं। Reliance Future Group deal का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आपको कोई भी स्टेटस कहीं पे भी देखना है कि उस टाइम क्या हुआ था तो आप उसे जाकर विजिट कर सकते हैं और बाकी थ्रेड को फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर हमने पूरा टेक्स्ट में दिया है फॉर्मेट में, तो आप वहाँ पर भी जाकर विजिट कर सकते हैं। बट सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि पूरी डील को समझना, और पूरी डील काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो चुकी थी, तो अब चीज़ें मेरे हिसाब से थोड़ी थोड़ी सिंप्लीफाई होती जाएगी। और सुप्रीम कोर्ट क्योंकि हमारी फाइनल अथॉरिटी है इंडिया की, तो वहाँ पर चीज़ें फाइनलाइज होती हुई नजर आएगी कि क्या असली में अमेजोन ने गलती की है या Reliance Future Deal हो सकती है पॉसिबल। तो उसके लिए आज हमें बना रहना पड़ेगा। आ, सबसे इम्पोर्टेंट है आप हमें फॉलो करें Twitter, Telegram और फेस इंस्टाग्राम पे और क्या कहते हैं हमारे YouTube चैनल पे, ताकि आपको सबसे फास्टेस्ट अपडेट मिल सके। और Telegram पे मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उसे ज्वाइन करें, क्योंकि वहां पर जो अपडेट्स हम डालने वाले हैं वो आपको और कहीं नहीं देखने को मिलेगी। तो thank you so much for listening and I am सबसे मैं आपको रिक्वेस्ट और गारंटी देता हूं कि यहाँ पर सबसे पहले जो अपडेट आएगी सुप्रीम कोर्ट की, जैसी हियरिंग होती है वो हमने सबसे पहले डाली है हमेशा से, और अभी भी आप देखेंगे हम ही सबसे पहले डालने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। Thank you so much, bye bye.